ड्राइंग टूल के अंदर Illustrator में एक बहुत ही रिमार्केबल टूल है, वो है Shape Builder Tool. इसके नाम से ही पता चलता है कि इस टूल से आप shapes क्रिएट कर सकते हैं। दो shapes को merge करके आप एक न्यू शेप बना सकते हैं या उसको सब्सट्रैक्ट करके आप कुछ और शेप बना सकते हैं। But shape builder tool use करने के लिए दो shapes बहुत ही नेसेसिटी है। एक शेप में shape builder tool will not work. तो आज हम कुछ ऑब्जेक्ट्स बनाएंगे, कुछ shapes बनाएंगे with the shape builder tool. First कुछ बेसिक shapes मैं आपको बना के दिखाती हूँ। मैं एक इलिप्स क्रिएट कर रही हूँ। इस इलिप्स को आप डुप्लीकेट कीजिए ऑल्ट प्रेस करके और इसका कलर आप चेंज कर दीजिए। अभी इस दोनों शेप को आप साथ में सिलेक्ट कीजिए तो यहाँ देखिए इस एरिया विजिबल हो गया। तो मुझे ये एरिया को अलग करना है from this two circles. First of all इस सर्कल का alignment is very much necessity, तो आप कीजिए align to key object, then vertical align top. अब मैं यूज करूंगी Shape Builder Tool और देखिए जब भी आप दोनों ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके Shape Builder Tool को सिलेक्ट करेंगे तो शेप बिल्डर आपको हिंट दे रहा है कि यहाँ तीन shapes हो सकता है। तो first is this shape, this is my second shape and this is my third shape. फिर आप Selection tool में जाइए और इस शेप को अलग कर लीजिए, देन ये शेप भी आप अलग कर लीजिए और ये। तो तीन shapes, दो शेप से I have created three different different shapes. और एक चीज़ भी हम कर सकते हैं, तो अभी मैं चार स्मॉल सर्कल्स बनाऊंगी। एक सर्कल को आप क्रिएट कीजिए, फिर रेस्ट ऑफ द सर्कल्स आप डुप्लीकेट करके ऐसे प्लेस कर दीजिए। तो आप चारों सर्कल को साथ में सिलेक्ट कीजिए और फिर Shape Builder Tool को सिलेक्ट करके इस चारों सर्कल को ऐसे ज्वाइन कर दीजिए। तो आप ये न्यू शेप और ये सर्कल को साथ में सिलेक्ट कीजिए, अलाइन कर लीजिए and then you use the shape builder tool. अब देखिए ये जो एरिया है वो अलग हो जाएगा। तो this is shape builder tool. उस सब shapes को ज्वाइन करके I made a new shape, actually I build a new shape, या आप सब्सट्रैक्ट करके also you can make a new shape. तो आइए अभी हम Shape Builder Tool से एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बैकग्राउंड ले लूंगी। For that I will use rectangle tool. I am not using black colour क्योंकि according to user experience designing we say that black colour is very harsh on eyes. तो आप इस बैकग्राउंड को लॉक कर दीजिए। बैकग्राउंड कलर इस चीज़ का आप, uh, मैं ये ऐसा एक बैकग्राउंड कलर दे देती हूँ। अभी मुझे इसका शेप चेंज करना है, तो ये है direct selection tool. So direct selection tool से मैं shapes को ऐसे चेंज कर लेती हूँ।
Now I will use the rectangle tool. कुछ भी कलर आप दे सकते हैं और Selection tool से इस लाइन को मैं डुप्लीकेट कर लेती हूँ। अभी इन तीनों ऑब्जेक्ट को साथ में सिलेक्ट कीजिए और आप सिलेक्ट कीजिए Shape Builder Tool. तो यहाँ मैंने जस्ट क्लिक कर लिया। अब ये दो साइड्स अलग हो गए और ये और ये दो एरिया में ऐसे गैप हो जाएगा, means I have subtracted the shape. इसके बाद मुझे एक फ्लावर यहाँ ड्रॉ करना है। सो फ्लावर के लिए first I will use the line segment tool, press shift and draw a straight line, क्योंकि ये आ, मेरा स्टॉक होगा। हम लोग ऐसे स्वॉचेस बना के उसको सेव कर लेते हैं। तो मैं ये स्वॉच को सेव करना चाहती हूँ, तो आप विंडोज़ में जाइए और आप यहाँ से क्लिक कीजिए स्वॉचेस, इस कलर पैनल को आप ऑफ कर दीजिए। यहाँ से क्लिक कीजिए create new colour group and I am naming it as stroke. तो ये स्वॉच पैनल में वो कलर मेरा सेव हो गया और इस शेप को आप डिलीट कर दीजिए। विंडोज में जाके यहाँ से ऑन कीजिए स्ट्रोक और ये कैप्स को मैं करती हूँ राउंड कैप्स। अभी मुझे एक फ्लावर बनाना है। अच्छा, उससे पहले इस शेप को आप एडजस्ट कर लीजिए, दोनों को साथ में सिलेक्ट कीजिए, align to key object, then horizontal align centre. तो अभी मुझे एक फ्लावर बनाना है। फ्लावर बनाने के लिए I will use the previous technique. ये चार सर्कल्स आप बना लीजिए, मेक श्योर इसका अलाइनमेंट सही हो। तो फर्स्ट ये दो ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कीजिए, align to key object, then vertical align bottom, and then ये दो ऑब्जेक्ट को आप सिलेक्ट कीजिए, align to key object and vertical align top. और ये चार ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करके आप ये Shape Builder Tool से एक न्यू शेप बना लीजिए। बट ये बनाने से पहले आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि shapes कनेक्टेड होने चाहिए और shape builder can understand this shape. ये फ्लावर के ऊपर मुझे यहाँ एक गैप चाहिए। ये गैप का कलर मैं कुछ और रखती हूँ ताकि समझ में आए कि गैप कहाँ बनाना है। तो मैं ये फ्लावर और इस गैप को सिलेक्ट करती हूँ और मैं करती हूँ align to key object, horizontal align centre. फिर से मैं यूज करूंगी Shape Builder Tool, बट इस बार मैं सिर्फ यहाँ एक बार क्लिक करके छोड़ दूंगी। बट ये लाइन इज एक्सट्रीमली लॉन्ग, तो मैं इस लाइन को Selection Tools यूज करके थोड़ा सा इसको छोटा कर देती हूँ। आपको अगर स्पेसिफिक एंगल में फ्लावर को रोटेट करना है, then you select the object direct sorry selection tool से, फिर ऑब्जेक्ट में जाके ट्रांसफॉर्म और रोटेट। मुझे रोटेट करना है 45 डिग्री। अभी मुझे लीव्स बनाने हैं। लीव्स बनाने के लिए आप पेन टूल भी यूज़ कर सकते हैं, बट इजी वे इज अगर आप Shape Builder Tool को यूज़ करेंगे। ये सर्कल का आप एक डुप्लीकेट बना लीजिए, दोनों को साथ में सिलेक्ट करके अलाइनमेंट सही कर लीजिए and then shape builder tool से सिर्फ ये ऑब्जेक्ट को या ये पार्ट को आप सिलेक्ट कर लीजिए, एक लीफ बन जाएगा। तो मैं इस लीफ को कॉपी पेस्ट करती हूँ एंड शिफ्ट प्रेस करके मैं उसको रोटेट कर लेती हूँ। हम लोग शिफ्ट प्रेस करके रोटेट करते हैं ताकि रोटेशन के टाइम ऑब्जेक्ट पिक्सलेट ना हो जाए। अभी ये फुल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कीजिए और आप कर लीजिए ग्रुप। अगर आपको इस ऑब्जेक्ट का साइज इंक्रीज करना है that also you can do now. As it is a vector object कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, ऑब्जेक्ट आसानी से स्केल अप हो जाएगा। अभी मैं और एक चीज़ बनाऊंगी, उसमें मैं यूज़ करूंगी रेक्टेंगल टूल एंड एक इलिप्स। दोनों ऑब्जेक्ट को आप साथ में सिलेक्ट करके उसको अलाइन कर लीजिए and then shape builder tool से आप इस दो ऑब्जेक्ट को कनेक्ट कर लीजिए। ये फिल कलर था इसलिए आपको लगेगा कि अगर हम इसमें shape builder tool use नहीं भी करेंगे तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। बट सपोज ये ऑब्जेक्ट में फिल कलर नहीं है, क्लाइंट को सिर्फ स्ट्रोक कलर चाहिए, तो ऑब्जेक्ट आपका ऐसा हो जाएगा। बट मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे एक कंप्लीट ऑब्जेक्ट चाहिए, सिंगल ऑब्जेक्ट। तो इसलिए आपको यूज करना होगा Shape Builder Tool. अब जस्ट यहाँ से ड्रैग कर लीजिए और देखिए ये ऑब्जेक्ट मेरा एक सिंगल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। अब ये सिंगल शेप है, अगर इस शेप को मुझे चेंज करना है, इस एलिप्स को, that also I can't do now. तो आपको जो भी चेंजेस करना है तो आप पहले करके फिर Shape Builder Tool use कीजिए। अभी मैं यहाँ एक सर्कल ड्रॉ करती हूँ एंड अगेन सिलेक्ट करके आप कीजिए vertical, uh, sorry horizontal align center. फिर से मैं यूज़ करूँगी Shape Builder Tool और यहाँ एक बार मैं क्लिक कर दूँ तो ये पार्ट आपके ऑब्जेक्ट का कंप्लीटली अलग हो जाएगा। इस पे अगर आप कलर फिल करेंगे तो your object will look like this. अभी इस शेप में मुझे और एक एक्स्ट्रा शेप ऐड करना है with the Shape Builder Tool. अब वो शेप कैसा चाहिए वो आप खुद पेन टूल से या कोई भी टूल से, जैसे ड्राइंग टूल से rather line selection tool, even brush tool से आप ड्रॉ कर लीजिए। मुझे ये शेप चाहिए, नॉट ये बाहर का, सिर्फ अंदर का जो पार्ट है वो। समझने में आसानी के लिए मैं कलर चेंज कर देती हूँ एंड स्ट्रोक कलर नन। फिर मैं सिलेक्ट करूँगी ये दोनों ऑब्जेक्ट्स को साथ में और फिर Shape Builder Tool. अब देखिए जब भी मैं Shape Builder Tool के ऊपर क्लिक किए तो ये ऑब्जेक्ट में कितने सारे, अ, एक्स्ट्रा shapes बन सकते हैं वो यहाँ क्लियर हो गया है। पहले मैं इस शेप को डिलीट कर देती हूँ, फिर बाकी रहा ये अंदर का शेप। फिर से आप इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से क्लिक कीजिए Shape Builder Tool।
फिर ये अंदर का जो ऑब्जेक्ट है उसको भी मुझे डिलीट करना है। अब देखिए मेरे पास ये एक एक्स्ट्रा शेप बन गया है। मैं यहाँ से स्ट्रोक डिलीट कर देती हूँ और ये शेप का कलर भी मैं चेंज कर देती हूँ। और ये दोनों शेप को आप साथ में सिलेक्ट करके कर दीजिए ग्रुप। ये शेप को कम्प्लीटली डिलीट करना है, मतलब ये ऑब्जेक्ट से, तो आप Shape Builder Tool को सिलेक्ट कीजिए और फिर इस पार्ट को ऐसे आप अलग भी कर सकते हैं।